हरे कृष्णा, राधे राधे। भक्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे kishori kripa channel में। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आज हमारे लड्डू गोपाल और राधा रानी इतने खुश क्यों हैं, बहुत खुश हैं। तो देखिए ये जो है वीडियो है ये है सुबह की। तो सुबह सुबह मैंने इनको स्नान कराया और अब इनका देखिए हमने श्रृंगार कर दिया है। और लाडो के चेहरे की मुस्कुराहट देखिए आप, कितनी प्यारी लग रही हैं आज हमारी लाडो रानी। और पिंक कलर की पहनी है इन्होंने पोशाक। तो जैसे कि मैंने आपको बताया ना, अभी हमारे यहाँ इतनी ठंड नहीं हुई है कि हम इन्हें अभी गर्म वस्त्र पहनाएं। तो अभी हमारे यहाँ मौसम ठीक है, तो अभी मैंने ऐसी ही ड्रेस इनको पहनाई हुई है। और यहाँ पे हमारे माधव जी भी तैयार हो चुके हैं और साथ ही में हमारे छोटे लड्डू गोपाल जी, देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। तो अब हम अपनी लाडो को पहना देते हैं चुनरी। हमारी लाडो ने चुनरी नहीं पहनी है अभी, तो चुनरी उड़ा देते हैं। फिर मैं आपको बताती हूँ आज ये इतने खुश क्यों हैं। तो फ्रेंड्स, इनका बन चुका है मंदिर, तो इसलिए ये आज इतने खुश हैं क्योंकि अब इन्हें मंदिर में बैठना है अपने। और एक बात मैं आप लोगों से शेयर करूंगी फ्रेंड्स, जैसे कि हम लोग ना बहुत जल्दी से परेशान हो जाते हैं ना किसी भी बात को लेके, लेकिन जब उसका लास्ट होता है तब कुछ ऐसा होता है कि उसी बात को लेके हम खुश भी हो जाते हैं। तो ऐसा ही कुछ हुआ मेरे साथ। अभी तक मंदिर बनने का सारा सामान रखा हुआ था, लेकिन जो कारपेंटर हैं उनको तो फुर्सत ही नहीं मिल रही थी मंदिर बनाने की। और मुझे ऐसा लग रहा था पता नहीं ऐसा क्यों हो रहा है, इतनी अड़चनें क्यों आ रही हैं कि उनको जो है फुर्सत ही नहीं मिल रही और ये कब तक रखा रहेगा सामान। तो चर्चा करते करते साथ ही में हम यहाँ पे दीपक जला रहे हैं। तो तुलसी की लकड़ी की बाती रखी है मैंने। तो ये मैंने नियम लिया हुआ था पूरे कार्तिक के महीने का, जो कि कल पूरा हो जाएगा पूर्णिमा पर। तो फ्रेंड्स, हाँ मैं आपको बता रही थी, हाँ जब मंदिर बनने की बारी नहीं आ रही थी तो इतना दिल ना अंदर से दुखी हो रहा था कि ऐसा क्यों हो रहा है। लेकिन अब जब मंदिर बन के कंप्लीट हो रहा है ना, मेरे मंदिर का काम पता है जब देव उठनी एकादशी थी ना उस दिन से शुरू हुआ और आज चार दिनों में मेरा मंदिर कंप्लीट हो चुका है। थोड़ा सा उसमें लाइटिंग का काम बचा है केवल, वो आज शाम तक हो जाएगा। तो मैं मंदिर के भी दर्शन कराऊंगी आप लोगों को। तो जब मैं आज सुबह पूजा कर रही थी, इनका स्नान वगैरह जब मैं करा रही थी, उस समय मेरे मन में ये भाव आए कि जिस तरह से हम लोग ना बहुत ही शुभ मुहूर्त में गृह प्रवेश करते हैं ना, जब देव सोए हुए थे तो हम लोग उस समय गृह प्रवेश नहीं करते, कोई भी शुभ कार्य नहीं करते हैं। उसी प्रकार से हमारी राधा रानी और हमारे लड्डू गोपाल जी को भी ना अपने मंदिर में गृह प्रवेश नहीं करना था, इसी वजह से वो मंदिर कंप्लीट ही नहीं हो पा रहा था। और मैंने आपको पहले वीडियो में बताया भी था ये मंदिर कैसे बन रहा है, क्यों बन रहा है, सारी चर्चा की थी हमने उस वीडियो में।
अच्छा फ्रेंड्स, ऐसे ही होता है ना, जब हमारी लाइफ में कुछ भी हमारे मन जैसा नहीं होता तो हम कितने परेशान हो जाते हैं और प्रभु की मर्ज़ी को समझ ही नहीं पाते। लेकिन जब उसका एंड होता है ना और जब कुछ अच्छा होता है तब प्रभु की कृपा नज़र आती है कि हाँ, भगवान जो भी करते हैं ना हमारे लिए अच्छे ही करते हैं, बस हमें उस समय कुछ समझ ही नहीं आ रहा होता है। इस मंदिर को लेकर के ना मैं भी बहुत परेशान थी। और अब कल है कार्तिक पूर्णिमा और कल हमारे राधा रानी, हमारे लड्डू गोपाल जी करेंगे अपना गृह प्रवेश अपने मंदिर में। तो मैंने जो इनका मंदिर निकलवाया है ना वो सिर्फ इन्हीं का रहेगा और उसमें मैं कोई भी भगवान नहीं रखने वाली हूँ। तो क्योंकि ऑलरेडी वो मंदिर मेरे पास है, इनके लिए नहीं था आज तक, ये एक चौकी पर ही बैठे हुए थे, लेकिन अब चलिए इनका मंदिर इन्हीं की कृपा से बन गया है। तो सोचिए जब प्रभु ने अपना घर बनाने के लिए, अपना मंदिर बनाने के लिए इतना समय लगा लिया, तो फिर हम जब इंसानों के काम समय पे नहीं होते हैं तो हम कितनी जल्दी घबरा जाते हैं ना। बस आज से यही नहीं करना है, हर चीज़ में प्रभु की कृपा मानना है, हर चीज़ में ऐसे एहसास करना है कि जो कुछ भी होगा प्रभु की कृपा से अच्छा ही होगा। लेट होगा पर लेटेस्ट तरीके से होगा। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी आज का ये वीडियो ज़रूर से बताएं और आप लोग अपने अनुभव भी मेरे साथ शेयर ज़रूर से करें। तो यहाँ पे प्रभु की भोग पूजा आरती हो चुकी है। वीडियो का करती हूँ मैं यहीं पर एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे।